कुछ महिने पहले ही मुझे विपलव विरुडू अलूरू सिताराम राजुजी की एक सो पतीसवी जन्म जन्ती कारकम में आप सब के बीच आने का सोभागी मिला था आज एक बार फिर मैं एक ऐसे अउसर पर आंद्र की धर्टी पर आया हूँ जो आंद्र प्रदेश और विशागा पत्लम के लिए बहुत बड़ा दीन है इटुवंट इनको अवकासं आंद्र प्रव प्रांतान के वच्चिन्दी इदि आंद्र प्रदेश मरियू विशागा पत्लम के गोप दिनम विशागा पत्लम भारत का एक विशेश पत्लम है ये शहर बहुत खास है यहां हमेशा से व्यापार की सम्रुद्ध परंपरा रही है विशागा पत्लम भारत देशन योग का वका प्रिमुका नगरम इदि वका प्रिच्चे के महिन नगरम इकड़ एपुड़ो वियापारम सम्रुद्ध जरिगे परंपर उन्दी विशागा पत्लम प्राचीन भारत का एक महत्वपुन पौट था हजारों वर्स पहले भी इस पौट के जरिये पस्टिमी एसिया और रोम तक व्यापार होता था और आज भी विशागा पत्नम भारत के व्यापार का केंदर बिंदु बना हुआ है विशाग पत्नम प्राचीन भारत देसं योक्का प्रिमुक ओडरेव इँ ओडरेव द्वारा वयी एलक किर्दम्नोंडि पस्टिमास्टिया रोम वर्कु व्यापारम जरुटु उन्डेदी नेड़ कुड़ा विशाग बटम भारत देशन युटका वियापाराने की मुख्या खेंद्र बिंदू दस हजार करोड रुपिये से अधिक के प्रोजेक्ट का लोकारपन और थिलान्याद आंद्र प्रोदेश और विशाग पत्नम की आकांग्छाओं को पूरा करने का एक माध्यम बनेगी पदिवेला कोटला प्रोजेक्टलो देशानिक अंकितम मरियों सिंकुसापने चेसे आंद्र प्रदेश मरियों विशाग पत्नम प्रजला आकांग्छल नहीं फूर्टती चेसे माध्यम उटुंदी ये योजनाएं इंफ्रास्ट्रेक्टर से लेकर इज अफ लिविंग और आत्म निर्भर भारत तक कई नए आयाम खोलेगी विकास को नई उंचाई पर ले जाएगी मैं इसके लिए आंद्र प्रदेश के सभी निवासियों को रज़य से बहुत बहुत बधाई देता हूँ इपदकालू मौलिक सदुपायल वल्ला सुलबतर जीवितानिकी स्वयम सम्रूद्धिभारत साकारानिकी अनेक अवकासाल कल्पिस्टुंदी इदी अबरिदी यक्क कोच्त सिकरालू शेरुकोडानिके तोटपाट अंधिस्टुंदी मैं इस अउसर पर हमारे देश के पुर्व उपराष्टपती श्री वैंकया नाइडू गारू का भी और स्री हरी बाबू का भी दन्यवाद करना चाहता हूँ वो जब भी मिलते हैं तो आंध्र के विकास के बारे में हमारी काफी बाते होती है आंध्र के लिए उनका प्यार और समर्पन अतुल्निया है नीनी संदरबंग मन देश माजी उपराष्टपती स्री वैंकया नाडिगार की हरी बाबू कारी की दन्यवादालू तेलीजिये सुनानू साध्यों आंध्र प्रदेश के लोगों के बहुत खास बात होती है कि वो सभाव से बहुत नही और उद्यमी होते है आज तक्रीबन दुनिया के हर कौने में हर काम में आंध्र प्रदेश के लोग अपनी प्रसिभा का प्रदर्शन कर रहे हैं मित्तुलार आंध्र प्रदेश प्रदल की वक प्रिच्चेकत वुन्दी वालु स्वभावरीच्चा स्नेह पोरवकंगा अउच्साहिकंगा कलिगी वुन्टारू नेड़ प्रपंचल लो अनेक चोटला अन्नी पनल लो आंध प्रांतम वालू तम प्रिदिबन करपर सुनारू बात चाहे एजुकेशन की हो या एंटरप्राइज की टेकनोलोजी की हो या मेडिकल प्रफेशन की हर छेत्र में आंधरप्रदेश के लोगों ने अपनी विशिष्ट पहत्यान बनाई है इदी शदू गुर्ण चेहिना गानी, वियापार दुख्रपदं गुर्ण चेहिना गानी, सांकेतिक रंगलो गानी, वैज्य रंगानी की सम्बनी चेहिना गानी अन्य चोटला आंध प्रांत प्रजलू समप्रेच्चे का गुर्टिंप प्रदस्ट से सुनारू ये पहचाम सिर्फ प्रफेशनल क्वालिटी की वज़े से ही नहीं बनी बल्कि ये उनके मिलंसार व्यहवार की वज़े से बनी है आंध प्रदेश के लोगों का खुस मिजाच और जिन्दा दिल व्यक्तित्वर हर किसी को उनका मुरिद बना देता है ये गुर्टिंप वुर्टि परवेन लक्षनाल कारनंगा काका वालियों का खल्प कोरु तनंग कारनंगा एर पड़िंदी आंध प्रदेश प्रजलियों का वुल्ला समत मैना वुन्नात मैना व्यक्तित्वर वाल ने अला मेच्च को नहिला चेश सुन्दी तेलूगू भाशी लोग हमेशा बहतर की तनास में रहते हैं और हमेशा बहतर करने की कोशिश करते रहते हैं मुझे खुसी है कि आठ यहां जिन विकास परियोजनाओं का सिलान्याक्स और लोकारपन हुआ है वो भी आंधर प्रदेश में प्रगती की गती को और बहतर करेगी सिल्गु प्रजल एप्पुडु कोड अंदरी भागु कोसम वित्कुत उन्टारू अलागे भागु चेईटं कोसम कृशिश चेस उन्टारू नागी चाला संतोशंगा होंदी इरोजु अबरुद्धि कारिक्रमाल योका सेंकु सापना जातिक अंकितम चेसं विशलो आंदा प्रांसा योका अबरुदी मेरुगु परड़ाने के दोहदा पड़ता है इन जपी बाविसनानौ साथियों आज़ादी के अमरित काल में देश विश्षीद भारत के लक्ष को लेकर विकास के रास्ते पर तेजी से आगे बढ़ रहा है विकास की यात्रा बहु आयामी है इसमें सामान्य मानवी के जीवन से जूड़ी जरुरतों की चिंता भी शामिल है इसमें सबसे बहतर आधुनिक इंफ्रास्टेक्चर का निर्माण भी शामिल है अबिरुदियोक का यात्रलो बहु मुकम हैंदी इंदोलो सामान्य मानवडियोक का आलोचन कोड़ा दागी हुंदी इंदोलो प्रपंचनलो स्ट्रेस्ट्र महिना आधिनिक मौलिक सदुपायलो निर्माण कोड़ा हुंदी आज के इस कारकम में भी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमारे वीजन की जलग भी साब दिख रही है हमारा वीजन है समावेशी विकास का इंक्लूजीव ग्रोथ का नेडु इकारकम लो मौलिक सदुपायलो कलपनलो मा दार्शनिकत योक्का स्पस्टमैना संकेतं कनबड़तुंदी इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर हम कभी ऐसे सवालों में नहीं उल्जे कि हमें रेलिवे का विकास करना है या सड़क परिवहन का हम कभी इसे लेकर दुविदा में नहीं फसे कि हमें पोर्ट पर ध्यान देना है कि हाईवे पर में मों मौलिका सदुपायल कोसम एटुवंटी संदेहाल के लोन का लेदु अधी रेलिवेल अबरुद्धेना रोडल अबरुद्धेना मनम पोर्टुल अबरुद्धी चेद्धामा रहधारल अबरुद्धी चेद्धामा अने विश्यलो संदेह पड़लेदु इन्फ्रास्ट्रक्टर के इस आईसोलेटेड व्यू से देश को भ्यारी नुक्सान उठाना पड़ा इसे सप्लाई चेन पर असर पड़ा और लोजिस्टिस का खर्च बढ़ गया साथियों सप्लाई चेन और लोजिस्टिक्स मल्टी मोडल कनेक्टिवी पर दरभर करते हैं इसलिए हमने इन्फ्रास्ट्रक्टर के विकास को लेकर के नई अप्रोच अप्णाई हमने विकास के इंट्रिक्रेटेड व्यू को महत्व दिया मितलारा सर्फरा गल्सु बहु मुक्यमेन अनुसंदानम पई आदारी पड़ू उट्टुंदी हिंदु कोसव में मौलिका सदुपायालो कोसव मौलिका सदुपायालो कोसव मौलिका सदुपायालो एक इकृत अलोच अलत को फैद्द पीट वेशाम आज जिस एकोनोमिक कोरिडोर की नीव रखी गई है उसमें छे लेन वाली सड़क का प्रावधान है पौर्ट तक कोहुंतने के लिए एक अलग सड़क भी बनाई जाएगी एक तरफ हम विजागा पटनाम रिल्वेस्ट चेसन को सवान रहे हैं तो दूसरी तरफ फीशिंग हारबर को अत्याद भुनीक बना रहे हैं नेडु एकनिमिक केरिडार आधिक आर्थिक लोगिल्वेस्ट गुरिंची आलो चिस्ति नाम अंधुलो आरु रोडल सदुपायं गुरिंची वुन्दी पोर्ट वरिक्कु चेरडं कोसु वक्क प्रिच्चेक मायना रोड निर्मान चेटन जरुवत्त वुन्दी वक्क पक्का विशाकपट्टां रैल्वेस्टेशन नी आधुनी करिश्टन आएं इनको पक्का मनचैपल रेवन कोड़ा आधुनी करिश्टन हुँ साथियों इंफ्रास्ट्रक्ट्टर का ये इंटिग्रेटेड व्यू पी-म गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान की वज़र से संबव हुआ है गतिशक्ती प्लान से ना सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्टर निर्मान की रफ्तार तेज हुई है बलकि इस से परियोजनाओं पर लगने वाला खर्द भी कम हुआ है मित्रल मौलिक सदुपायल एकी कुर्त आलोचन कारणंगा प्रदान मंत्री गतिशक्ती जाती या प्रणालिक कारणंगा जरूतुंदी मिशन गतिशक्ती द्वारा मौलिक सदुपायल वेगम परिवुतुंदी मल्टी मोडल ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम ही हर सहर का भविश्य है और विशागा पत्लम ने इस दिशा में कदम बढ़ा दिया है मुझे मालूम है कि इन परियोजनाओं का आंदर के लोगों को लंबे समय से इंतजार था और आज जब ये इंतजार पूरा हो रहा है तो आंदर प्रदेश और इसके तटीय छेत्र एक नई रप्तार के साथ विकास की जोड में आगे बढ़ेंगे नाक तेलसु मेरू येक प्राजेक्ट्स कोसम आंदर प्रजयलो एंतो कालन निंची एदुर चुस्तनार। साथियों आज पूरी दुनिया संगर्श के नए दौर से गुजर रही है तो कुछ देशों में जरूरी सामानों की किल्लप है तो कुछ देश उर्जा संकट से जूज रहे हैं तक्रीबन हर देश अपनी गीर्ती अर्थ ववस्ता को लेकर परेशान है मितलारा इरोजु प्रपंच्रों मत्तों कस्ताल लो उन्दी कुछ देशाल को निच्य उसरा सरक्रों करते तो इबंदी पड़तु नाए कुछ देशालू इन्देन संक्षोमन तो इबंदी पड़तु नाए दादाप प्रती देशम वाल चीनिस्सन आर्थ दिक व्यवस्ता पए आंदोन ले चेदु तुनारू लेकिन इन सब के बीच भारत कई छेत्रों में बुलंदिया छू रहा है भारत विकास की नई गाथा लिख रहा है और इसे सिर्फ आप ही मैसुत नहीं कर रहे हैं बलकि दुनिया भी बड़े गौर से आपकी तरब देख रही है आप देख रहे होंगे कि कैसे एक्सपर्ड और बुद्धी जीवी भारत की प्रसंसा कर रहे हैं आज भारत पूरी दुनिया की उम्मीदों का केंदर बिंदु बन गया है अज भारत अपने नागरिकों की आशाओं आवशक्ताओं को सरवो परी रखते हुए काम कर रहा है हमारी हर पॉलिसी हर फैसला सामान्य मानवी के जीवन को बहतर बनाने के लिए है इदे इन्दु कहिंदेंटे एपड़ु भारत वाड़ला पौरोलियक का आकांक्षलने आसलने प्रधानंगा तीशकोनी पनी चेस्टुन्दी मा प्रते विधानम मा प्रते नेनयम सामान्य मानवी का जीवितान्य मेरू परश्वन को समें आज एक तरफ पी एलाई स्किम, जीएस्टी, आईबीसी, नेलिशनल इंफ्रास्ट्रेक्टर पाइक्प्लाइन, गती शक्ती जैसी पौलिसी की वज़े से भारत में निवेश बढ़ रहा है तो दूसरी तरफ गरीबों के कल्यान के लिए चलाई जा रही योज्राओं का लगातार विस्तार हो रहा है नेड़ु वकपक्का पीएले स्कीम, जीएस्टी, आईबीसी, जाती या मौलिक सदुपायलू, पाइप्लेइन, गती शक्ती वण्टी पौलसीलू, वल्ला भारत देशनलो, पिट्टुबोल्लू पिरूतु नाई विकास की इस यात्रा में, आज देश के वो इलाके भी शामिल है, जो पहले हाश्ये पर होते थे सबसे पिछड़े जिलों में भी, एस्टिरेशनल डिस्टिक्स प्रोग्रेम के जरिये, विकास से जुड़ी योजनाये चलाई जा रही है अबरिउधिय का, इ도 प्रयानलों, देशनलों, अनेक प्रांतालु, अट्टाड़कु प्रांतालु कोड़ा, चेर्च बड़ाई आकांक्ष, जिल्लाला कारिक्रमनलों, वेनेक बड़ा जिल्लालों, अनेक रकाला,।ह देश के करोडों गरिबों को पिछले धाइस साल से मुक्त अनाज दिया जा रहा है पिछले साड़े तिन साल से पीएम किसान योजना के जरिये किसान के खाते में हर वर्ष सीधे 6,000 रुपिये पहुंच रहे हैं देशन लोग कोटलादी मंदी पैदावालकू गता रुण्डुन नर सोचाल गा उचेत बियम इस्तुनाम गता मूर्ण नर सोचाल नेंडी प्रजान मंत्री किसान सम्माने लिदी द्वारा रहितुल कातालो नेरुगा आर्युवेलु रुपायलु चेरतुन्दी इसी तरह सन्राइज सेक्टर से जुड़ी हमारी पॉलिसी की वज़े से युवाओं के लिए नए आउसर बन रहे हैं ड्रोन से लेकर गेमिंग तक स्पेस से लेकर स्टार्ट अप्स तक हर छेत्र को हमारी पॉलिसी की वज़े से आगे बढ़ने का मोखा मिल रहा है अधे विदेंगा सन्राइज सेक्टर से का आलोचन कारनेंगा युवत की क्वत्ता अवकासाला लभिस्टनाई अधे द्रोन मदलू गेमिंग वरकू अंतरक्षिम निंडी अंकुराला वरकू अनिक शेत्रालो माँ पनुल कारनेंगा मुंदू के वेलेडाने की अवकासान दरुक्तनी साथियों जब लक्षस पस्ट होते हैं तो आकास की उंचाईयां हो या समंदर की गहराईयां हम अवसरों को तलास भी लेते हैं और तरास भी लेते हैं आज आंधर में मोडन टेक्नलोलोजी के जरिये डीप वाटर एनर्जी को निकानने की शुरुवार इसका एक बड़ा उदहारन है मित्तुलार एप्पुडेते लक्षस पस्टंगा उँट्टुंदो अप्पुडु अवकास योक्क अंचुलेना समुद्रम योक्क लोथुलेना अवकास आलनी वितकुत्तों अवकास आलनी अंधुपिच्चुकुँटों इरोजु आंधु प्रदेश लोग आधुनी का संकेति का परिग्नान द्वारा डीप वाटर लोग इंदनानी विलिके तीट मने दी वका गुपप उदारन मात्र में और आज देश ब्लू इकनामी से जुड़ी अनन्त संभावनाओं को साकार करने के लिए भी बड़े सर पर प्यास कर रहा है ब्लू इकनामी पहली बार देश की इतनी बड़ी प्राथिक्ता बनी है इरोजु देश लो नेली आध्दिक व्यवस्तों मुड़ि पड़ी अनेक अवकासालू साकारंकोसों पैज़्द यतना कृश्चे सुनाम ब्लू इकनामी मुदट इसारी इंत प्राधान यतामसंगा चेर्चे बड़िंदी मत्स पालकों के लिए अब किसान क्रेडिट कार्ड ऐसी सुविधा भी उपलब्द है आज विशागा पत्नाम फिशिंग हार्बर को आधुनिक बनाने का जो काम सुरू हुआ है इससे हमारे मच्वारे भाई बहनों का जीवन आसान होगा मत्स पालकों कोड़ा किसान क्रेडिट कार्ड लांटे सदुपाय लभी सुनाई इलोज विशागा पत्नम यका मत्स रेवो आधुनिक करना पनिप्रारम होतुन्दी दीनिवल्ला मत्स पालकों का जीवितम सुलबतरम होतुन्दी जैसे जैसे गरीब की ताकत बढ़ेगी और आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर से जुड़े अवसरों तक उसकी पहुँच होगी विश्चीद भानत का हमारा सपना भी पूरा होगा ये पुड़े पुड़े ते फेदवाल शेक्त परगुतुन्दो साध्यों समुद्र सद्यों से भारत के लिए सम्रुद्धी और संपन्नता का स्रोत रहा है और हमारे समुद्र त्रटों ने इस सम्रुद्धी के लिए गेटवे का काम किया है आज देश में पॉर्ट लेट डेवलप्मेंट के लिए जो हजारों करोड रुपिये की परियोजना इच्चल रही है बविश में उनका और विस्तार होगा मित्लार समुद्रम पूर्वकालं निंडी भारत यक्का समुरुद्धी संपत तेवटल्लों आधारंगा उन्दी समुद्र तेवारु मन समुरुद्धी यक्का मुख्या द्वारालुगा माराई हिरोज देशल्लों रेवुलू भूमुलू अबुरुद्धी वेलक कोट्ट रुपायललों प्राजक्टलों नडुस्तुनाई इवी बविश्यतलों मरिंत गा विस्तरिस्ताई विकास की इस समगरत सोच को आज 21 सदी का भारत धरा तल पर उतार रहा है मुझे विश्वास है आंदर प्रदेश देश के विकास के इस अभ्यान में इसी तरह बड़ी भुमी का निभाता रहेगा अबिरुद्धि कोसम इटवँटी समग्यमेन आलोचना इरवयक सताब्द यक भारत धेशं वास्तवरूपन लो अवतरिस्तुन्दी वास्तवरूपन लो तीस कोस्तुन्दी नाको विश्वास होंदी आंड़ प्रदेश देशम्योक के विकासन लो फैद्ध भुमी का प्रदर्शिंच बोत होंदी झालोपन लोग्दी सम्गरूपन लो प्रदेश प्रदेश भारत भारत धर बोत होंदी